मंसुन सत्र में आप सबका स्वागत है सावन का पवित्र मास चल रहा है और इस बार तो डबल सावन है और इसलिए सावन की अवधी भी जड़ा ज़ादा है और सावन मास पवित्र संकल्प के लिए पवित्र कारियों के लिए बहुत उत्तम माना जाता है और आज जब लोगतंत्र के मंदीर में इस सावन के पवित्र मास में मिल रहे हैं तो ये लोगतंत्र का मंदीर ऐसे अनेक पवित्र कारियों करने के लिए इससे बड़ा उत्तम अवसर नहीं हो सकता है मुझे विश्वास है कि सभी मान्य सावसद मिल करके इस सत्र का जनहित्म सरबाधीक उप्योग करेंगे संसद की जो जिम्मेवारी है और संसद में हर संसद की जो जिम्मेवारी है ऐसे अनेक कानूनों का बनाना उसकी विस्तार से चर्चा करना बहुती आवश्चक है और चर्चा जितनी ज्यादा होती है चर्चा जितनी ज्यादा पैनी होती है उतना जनहित्में दूर गामी परणाम देने वाले अच्छे निर्णे होते हैं सदन में जो माननी सांसद आते हैं वो धर्ती से जुड़े हुए होते हैं जनता के दुख दर्त को समझने वाले होते हैं और इसलिए जब चर्चा होती है तो उनकी तरब से जो विचार आते हैं वो जड़ों से जुड़े हुए विचार आते हैं और इसलिए चर्चा तो सम्र्द होती है निर्णे भी ससक्त होते हैं परणामकारी होते हैं और इसलिए मैं सभी राजनितिक दलों को सभी मान्य सांसदों को इस सत्र का भरपूर उप्योग करके जन हित के कामों को हम आगे बढ़ाएं यह सत्र अनेक रूप से महत्वका भी है क्योंकि इस सत्र में जो बिल आये जा रहे हैं वो सीधे सीधे जनता के हितों से जुड़े हुए है हमारी युवापीड़ी जो पूरी तरह डिजिटल वर्ल्ड के साथ एक प्रकारते नेत्रूत्व कर रही है उस समय देटा प्रोटेक्शन बील देश के हर नागरी को एक नाया विश्वास देने वाला बील है और विश्व में भारत की प्रतिष्ठा बढ़ाने वाला बील है उसी प्रकारते नेशनल रिसर्ट फाउंडेशन ये भी लेनारेफ नई शिक्षानिती के संदर्प में एक बहुत बड़ा एहम कदम है और इसका उप्योग अनुसंदान को बद लेना इनोवेशन को भल देना रिचर्च को भल देना और हमारी उवापीड़ी जो विश्व के अंदर नए उपक्रमों के द्वारा विश्व का नित्रुत्व करना का सामर्त रखती हैं उनके लिए बड़ा आउसर दे करके आ रही हैं जनविश्वास बिल सामान्य मानवी के परति भरोसा करना अने कानूनों को डिक्रिमिल्राज करना इस मुहीम को आगे बढ़ाने वाला इबील उसी प्रकार से जो पुराने कानून है उनको खतम करने के लिए भी एक बील में प्रावधान किया जा रहा हैं हमारे यहां सद्यों से एक परंपरा रही हैं कि जब विवाद हो तो सम्वाद से सुल्जाया जाए मिडियेशन की परंपरा हमारे देश की बहुत सद्यों पुरानी है उसको अपकानूनी आधार देते हुए मिडियेशन बिल लाने की दिशा में इस सत्र का बहुत बड़ा उप्योग है जो अनेक विवादों से सामान्य से सामान्य मान्वी से ले करके असामान्य संजोगों को भी मिल बैठ करके सुल्जाने का एक मजबूत निव बनाएगा इसी प्रकार से देंटल मिशन को लेकर के एक बिल जो हमारे डेंटल कॉलेजिज के लेकर मेडिकल के चात्रों के लिए एक नई व्यवस्ता को आकार देगा ऐसे अनेक महत्वपूर्पूर्पील इस बार इस सत्र में सउनसद में आ रहे हैं तब ये जन हितके हैं ये युवा हितके हैं ये भारत के उद्वल भविष्च के लिए हैं मुझे विश्वास हैं कि सदन में जंबीरता पूर्वगिन बिलो पर चर्चा करके हम बहुत तेजी से राष्ट हित के महत्वपुन कदमों को आगे बढ़ाएंगे साथियों आज जब मैं आपके बीच आया हूँ इस लोकतंत्र के मंदीर के पास खड़ा हूँ तब मेरा रदय पीडा से भरा हुआ है क्रोध से भरा हुआ है मनिपूर की जो घटना सामने आई है किसी भी सब्ब्य समाज के लिए ये शर्मसार करने वाली घटना है पाप करने वाले गुना करने वाले कितने हैं कौन है वो अपनी जगा पे है लेकिन बेज़्जती पुरे देश की हो रही है 140 करोड देशवाचियों को सर्मसार होना पड़ रहा है मैं सभी मुखमंत्रियों से आगरे करता हूँ कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्ता को और मजबूत करें खास करके हमारी माता और बहनों की रक्षा के लिए कठोर से कठोर कदम उठाएं गटना चाहे राजस्तान की हो जटना चाहे चत्तिश गट की हो गटना चाहे मनिपूर की हो इस देश में हिंदुस्तान के किसी भी कोणे में किसी भी की राज्य सरकार में राज नीतिक वाद विवाद से उपर उठ करके कानून व्यवस्ता का महत्मा है नारी का सम्मान और मैं देश वाच्यों को भी स्वाद दिलाना चाहता हूँ किसी भी गुनेकार को बख्षा नहीं जाएगा कानून अपनी पूरी शक्ती से पूरी सक्ती से एक के बाद एक कदम उठाएगा मनिपूर की इन बेटियों के साथ जो हुआ है इसको कभी माप नहीं किया जा सकता है बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों तो आप संसेद भवन परिसर से जो मीडिया से संबोधन है वो सुनने थे बहुत हैं बाते प्रधर्मन्तुरी ने कही है एक बाद फिर उनको हम आपके सामने रख रहे हैं